ये गाईज आई वेलकम टु गुजराट जीके एक्सप्रेस मारू नाम शानिल चौदरी अने आज आपड़े चर्चा करी शूँ गुजरात मा भावनगर स्टेट नो एटले के गोहिलवाड जेने आपड़े गोहिलवाड नाम थी ओड़ोखिये शे बराबर तो भावनगर र जो मित्रोता में आपणी चैनल मा नवा हो तो प्लीज आपणी चैनल ने सब्सक्राइब कर जो अन्ने मने सजेशन आप जो कि आपणी नेक्स्ट कया प्रकारनी सीरीज शरू करवी जोई एक एक्साम ने आनो लक्षी ने बराबर छे चाल जो ही आपड़े बावनगर स्टे बराबर राजस्थान ना उदैपूर मा पण एमनु शासन हतु यह पण जानवा मले शे एव क्यम जानवा मले शे तो त्या आवेलू एक एकलिंग जी महराजनु मंदीर शे एमनी साक्षी पूरे शे के बैग गोहिल बंच नू शासन ए उदैपूर मा हतु बराबर तो आर के कई शका है के भावनगर नी अंदर वस्ता जे गोहिल बंच ये तो ए मुल राजस्थान ती अहीं आवेला शे बराबर वर्ष अग्यारसोने चोराणों नी अंदर सव प्रथम वर्ष अग्यारसोने चोराणों एटले के बार्मी सदीना उत्राधर नी अंदर जो आपने सेजक जी द्वारा अथवा तो भावनगर नी प्रथम राजदानी कई तो सेजक पूर बराबर एले के भावनगर गोहिल बंच नी स्वारी भावनगर नी ने गोहिल बंच नी सव प्रथम राजदानी कई तो सेजक पूर आपने कई शू काराण के अग्यारसोने चोराणों अलोग यप राजदानीयों बढ़ाँशे अपने जोईये छे, स्टेट नी बनी शे, ये वगतना ततककालीन राजा कोन तो एमना द्वारा राजदानी बनावाँशे अने छेन ले 2723 नेंदर भावनगर राजदानी बनावा मा आवे शे जेने आपड़े गोहिल वार तरीके उरखिवे शे बराबर तो चलो चर्चा करिये वे राजदानीयों कही शे एने आपड़े डीटेल मा जोई है सव प्रथम आपड़े अमना हाल वाद करी कि 1104 ना रोज सेजक पूर सेजक जी द्वारा स्थापवा मा आवे शे एले कि गोहिल वांच नी प्रथम राजदानी आपड़े जने कही है शे बीजू शे 1254 मा राणपूर एटले कि एत्यार हल बोटाद जिल्ला मा आवेलू शे बोटाद जिल्ले मा आवेलू शे राणपूर औने रानाजी द्वारा आ राणपूर राजधानी बनावा मा मा आवी हैती गोहिल वंच नी गोहिल वंच नी त्रीजी राजदानी जो आपड़े वाद करे तो एक नवा बता मोहमत बिन तुगलक ना समकालीन हता अने तुगलको द्वाराज मोखडाजी गोहिल ने एत्या करवा मावी ती ये पन खास ध्यान रागजो तुगलको द्वारा मोखडाजी गोहिल ने एत्या करवा मावी एती अने मोहमत बिन तुगलक ना समकालीन हता उम्रा उम्राडा राजदानी स्थापनार कौन मोखडाजी गोहिल ध्यान राग जो बराबर बद्धानी आपने चर्चा करवानी शे आगर जो ये भावनगर राजदानी स्थाप्वा मा आवे लिए गोहिल वंच नी प्रथम राजदानी काई सेजगपूर बराबर से अने 7023 ने अंदर भावनगर राजदानी बने शाने त्यार बाद भामसी जी प्रथम ती आपड़े आ गोहिल वाड नो एटले के गोहिल वंच भावनगर स्टेट नो आखो इतियास आपड़े यहां थी जानवानों शे तो आ आपड़े बीजिक माहिती जोई बैक्ग्राउं पर आकरमन करवा माँवेशे बलाबर आपणे हाल आगल जोईव आगल आपणे हाल जोईव के 1723 ने अंदर जले राजदानी बदलाई नो आती एला शीहोर राजिदानी एती बलाबर शे आल आपड़े जोईव आने पीला जी द्वारा, तो शिहोर जीती लेशे येलोकों, तो शिहोर ने मजबूरन खाली करी, खाली करी, आने क्या जवू पड़े शे? तो या भई, त्याना तर्थकालिन राजा कोन अचे? भावशीं जी वेशे, आने भावशीं जी ए वखते, वर्त्मान मा भावनगर एनी बाजुमें गाम नहीं तु वडवा गामने बाजुमें पूता ना जिनाम पर थी एक भावनगर राज्यानी स्थापना करी बडबर छे अने वडवा गामनी बाजुम स्थापना करी है ऐ पणियाद राग जो बडबर فॉसी जीना पूत्र और थो P thkim खुनाध्राव बरबर मराठा पेशवा रगुनाध्राव ने आश्रय आपे चे कगी फर्ष्व से हो जो यह मरला हो जो परखेश आपण आपणे जोवानू से भावनागर स्टेटनी वंचयावले मरद ने वहत्रों चे找 एक राजव अपणे भानीशियild लाइन शर तो जो पहला 22 जी प्रथम त्यार बाद अखे राज जी भावशी जी प्रथम विशे आपड़े चर्चा करी ना खी जे बराबर के बहुए यमने बावनागर स्टेट वसायू तो के बहुए सत्तर चोने 22 मां मराठा सर्दावरो द्वारा सिहोर उपर आकरमन करी द पेश्वा रगुरा थ्रावने आश्रय पेश एमना विशेका फ्यक्ट जानमा जयुँशे त्यार बाद अवे आपड़े चर्चा करी शू वखत शींजी त्यार बाद विजय शींजी विजय शींजी ना पूतर आवशे अखे राज जी त्रूतिय त्यार बाद जस्वंच ज़स्वन शीनजी ना पूत्राव शे भामसी जी दृतिवे आपने डिटेल मा चर्चा करवाने शे तक्त शीनजी ने जहरे आपनु भारत देश आजाद थाया शे त्यारे प्रथम रजवाडु दानौ अपना रेटले के कृष्णकुमार शीनजी जी भारत संग नी अंदर प्रथम राजपत्र पर साही करिये तिये वाँ कृष्णकुमार शीनजी आपने एकदम डिटेल ने अंदर चर्चा करीशू बराबर शे तो आपने हवे चर्चा करिये आगर नेक्स्ट आपने इंफोर्मेशन बराबर जो ये हवे अखेराज जी बाद आपने खबर जे के वखत शीनजी साशक बनेशे वखत शीनजी जेशे ए आताबई नाम्ती जानेता से अने खास याद राग जो भावनागर नी अंदर चामरडी नामना गाम नी अंदर चामरडी नामना गाम मा प्राचिन कालिन बराबर येटले क रिंगे। गाउरी शंकर होजा, जे विजेछ शिहंजी ना दिवान हता, बरावर, विजेछ शिह शिहंजी विश आपधे चू जानवानु शे, तो एम ना शमकालीन जोगीदास खुमान आने हादा खुमान आ बन्ने नुँ नाम आपड़े याद राखु पर से, जोगीदास खुमान आ प्रचलीत आता तो जोगिदास औने विजय सीहिंजी नी सत्रूत आनी जे वीर गाथा अग्षे एक खूबज प्रतलित छे बराबर तो याद रग जो अने कवी दलपत्रा में विजय सीहिंजी ना चरित्र पर बैक काव्यों लखे छे एक छे विजय विनोद औने एक छे सबंदीच तो विजय सीहिंजी महराज एक यांती सबंदीच चे तो गोहिल वंचना राजा हैता बराबर छे खास ध्यान राखे जुआ औने बीजू आम्ना माश्यू यद राखे छे तक जोगिदास खुमान ये आमना समकली ना अता अने विजय सीहिंजी एन्जोगिदास गगा ओजा एटले के घवरी शंकर ओजा भावनागर नी सेवा माँ डार सोने 22 नी अंदर मातर 70 वर्ष नी उम्मरे दाखल थाये पोता नी सेवा नौकरी ले अन्य विवीद होद्दाव भगवी छेले अधर सोने अग्णाशी माँ पोते दिवान पदे थी निवरूत थाये दिवान पदने ये वक्ते मुख्य प्रधाननों पर्धपन केवानों केवातू हतू बराबर से गगा ओजये जैरे निवरूत्ती लिदी त्यारे एमने निवरूत्ती बादनों समय ये पोते वेदांत अन्ने धर्मशास्त्र नों भ्यसक्रमाव वितावे शे बराबर अने चले अडार्सोंने 46 मां पोते सन्यास्च विकारे शे औने सच्चीदानन सरस्वति नाम धारान करे शे मोस्ट इंपोर्टन प्रस्ना छे के नीचे पेकी सच्चीदान सरस्वति नाम कोने धारान करी होतू तो गवरूरी शांकरोजा जे भावनगर ना दिवान हता विजये बराबर जे आपने याद राखवू पढशे तो आपने चर्चा करी भावसींजी प्रथम जे भावनगर ने स्थापना करी त्यारबाद अखेराज जी एमने पेशवा रगुराव ने शू करियू आश्रय आपे उ बराबर त्यारबाद आपने तक्खक शींजी जोया तो बराबर त्यारबाद आपने बाद करिये तो विजय शींजी आपने याद राखियू जोगिदास खुमाण आने हदा खुमाण नी जे स्टोरी येमने वीर गाथा बराबर ए प्रचलीच छे आने त्यारबाद आपने दलपत्राम द्वारा लखेला बेक काव्ये नी पण य तो मित्रो मने लागियू इतली सारी इव इंफोर्मेशन मूं कि हजू बीजो बाग आवशा ने त्री जो बाग आवशे त्रोण बाग माँ अपने भावनगर स्टेट ने कम्प्लीट करी शू तो आज प्रकारने डीटेल लेने तमारी समक्ष मरतो रईस टुंकत समय ने अ होता रहो गुजरा जीके एक्सप्रेप्स चैनल गोड़ ब्लेस यू अल